दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, तीस दिसंबर तीस सितंबर तक आपको राशन कार्ड की ekyc करा लेना, नहीं तो आपका राशन कार्ड से नाम कट जाएगा और आपको राशन का लाभ नहीं मिलेगा। दोस्तों, ये न्यूज़ आ चुकी है, तो आपको ekyc कैसे कराना है। दोस्तों, अगर मान लीजिए आप अपना कहीं बाहर रह रहे हैं, आपको कोई भी घर का सदस्य, जैसे पाँच लोग हैं आपके घर पे, एक ही राशन कार्ड में पाँच लोगों का नाम है, तो पाँचों लोग को अलग-अलग ekyc कराना होगा आधार कार्ड नंबर और बायोमेट्रिक मेथड से। तो अगर आपका ekyc नहीं हो रखा है तो आपको पैसा नहीं, आपको राशन कार्ड से जो है कि राशन नहीं मिलने वाला है। और अगर आप कहीं बाहर रह रहे हैं अपने घर से, अगर एक सदस्य, तो वो ekyc कैसे कराएगा? तो दोस्तों, जो घर पे रह रहा है चाहे बाहर रह रहा है, जो अपने घर पे ही, तो अपना नज़दीकी जो दुकानदार है, जो डिस्ट्रीब्यूटर है राशन कार्ड जो दे, राशन जो देता है, उसके पास जाकर आप बायो, बायोमेट्रिक मेथड से आप ekyc करा सकते हैं। वो ये भी बिल्कुल फ्री सेवा है, इसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना है। ekyc का मुख्य उद्देश्य गवर्नमेंट का है कि किसी की शादी या मृत्यु हो जाती है तो राशन कार्ड का मुफ्त लाभ नहीं मिलता है, यानी कि जिन सदस्यों का एक नाम पर राशन कार्ड दर्ज है उनको ekyc कंप्लीट करानी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं खाद्य एवं रसद विभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई है। अगर मान लीजिए कोई बाहर आता है, उस गांव से, उस जिला से, उस प्रदेश से अगर कोई बाहर आता है, वो, वो कैसे ekyc कराएगा? तो उसके लिए भी वही व्यवस्था है, जो जहाँ पे वो कर रहा है कार्य, उसके आसपास जो भी राशन कार्ड का डिस्ट्रीब्यूटर है उस जगह का, वहाँ पे जाकर अपना आधार कार्ड नंबर देकर बायोमेट्रिक मेथड से अपना ekyc कंप्लीट करा सकता है और इससे आप वो वहाँ से एक्टिव हो जाएगा। अब दोस्तों, अगर मान लीजिए ekyc आपने करा लिया, सब कुछ करा लिया, तो आप कैसे जानेंगे कि आपके परिवार में जितने भी लोगों ने ekyc करा लिया है वो अपडेट हुआ है कि नहीं, कैसे चेक करेंगे? तो दोस्तों, उसके लिए आपको करना क्या है, उसके लिए आपको एक ऐप को डाउनलोड करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जिसका नाम है मेरा राशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस, इस, इस ऐप की मदद से आप केवल बिहार का चेक कर सकते हैं। मैं दूसरे स्टेट का भी चेक करके आपको बताऊंगा। यहाँ देखिए राशन कार्ड नंबर है, तो यहाँ पर राशन कार्ड नंबर को आपको यहाँ पर सबमिट करना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तो यहाँ पर डिटेल पूरा आ जाएगा। यहाँ पर देखिए सदस्यों का नाम, यहाँ पर देखिए छः सदस्य, छः का आधार सीडिंग यस है, यानी कि इनका आधार स्टेटस, यानी कि इनका ekyc हो चुका है। अब मान लीजिए अगर आप किसी और स्टेट का देखना चाहते हैं, ऑल स्टेट का देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले आपको यहाँ पे न्यू टैब ओपन करना है और यहाँ पे ration card ekyc को सर्च करना है और पहली लिंक देखने को मिलेगी, आपको इसको ओपन करना है, गवर्नमेंट की ऑफिशियल ऐप है। और यहाँ पे आपको यहाँ पे पेस्ट करना है वेबसाइट है और यहाँ पे सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर डिटेल आ जाएगा। उसके बाद सीट मोबाइल नंबर ओनली इस तरीके से मिलेगा। तो आपको यहाँ पे ekyc को जो है कंप्लीट करा लेना है। यहाँ पे देखिए बैक करना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा आप देखिए यहाँ पे इसको इस तरीके से यहाँ पे लिंक आधार मोबाइल नंबर इस पर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा यहाँ पर आधार इज नॉट लिंक्ड, यानी मतलब कि सीडिंग स्टेटस कंप्लीट नहीं है, जिसके कारण ये बिल्कुल ये नहीं है। तो इस तरीके से अगर स्टेटस लिंक रहेगा तो यहाँ पर आधार इज लिंक, ठीक है, KYC। तो इस तरीके से आपका KYC कंप्लीट माना जाएगा। तो इस तरीके से आपको ekyc अपना चेक कर लेना है आधार कार्ड नंबर से। उम्मीद करूँगा दोस्तों अगर वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।